आज हम बनाएँगे पास्ता और वो भी बिल्कुल आसान तरीके से। तो पास्ता बनाने के लिए पहले हम कढ़ाई चढ़ा लेंगे और उसमें हम डाल देंगे कुकिंग ऑयल। और यहाँ पर मैंने प्याज को रफली चॉप कर लिया है और दो तीन हरी मिर्च। तो सबसे पहले हम प्याज को डाल देंगे तेल में और प्याज को हम हल्का सा सौटे होने देंगे। और एक मिनट के बाद हम प्याज में डाल देंगे जो हमने हरी मिर्च काट कर रखा था, हरी मिर्च को डाल देंगे। ये देखिए, जब इस तरीके से प्याज हल्का सा हो जाए तब हम इसमें हरी मिर्च ऐड करेंगे। यहाँ पर आप चाहें तो हरी मिर्च और प्याज दोनों को साथ में ऐड कर सकते हैं। अब हम इन दोनों को अच्छे तरीके से भून लेंगे कम से कम दो से तीन मिनट के लिए। और ये देखिए, जब दो से तीन मिनट के बाद यहाँ पर हम डाल देंगे टमाटर। तो टमाटर को मैंने बिल्कुल बारीक काट लिया है, तो यहाँ पर मैंने दो टमाटर का यूज किया है और बिल्कुल बारीक काट कर इसे डाल देना है और टमाटर को भी हमें अच्छे से पका लेना है। और यहाँ पर हम डाल देंगे नमक। तो नमक आप स्वादानुसार ऐड कर दें। यहाँ पर नमक डालने से क्या होगा कि जो टमाटर है वह बिल्कुल अच्छे तरीके से पक जाएगा और तुरंत पक जाएगा, मतलब कि गलने लगेगा टमाटर अच्छे से। तो ये देखिए, इसे हमें दो से तीन मिनट के लिए भून लेना है। तो ये देखिए, बिल्कुल इस तरीके से हो जाएगी, टमाटर की प्यूरी जैसी तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पर मैंने ऐड कर दिया है पास्ता मसाला। तो यहाँ पर पाँच रुपये का जो पैकेट आता है वो मैंने यूज किया है एक पैकेट। और यहाँ पर मैंने ऐड किया है चिकन मसाला पाउडर और थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। तो यहाँ पर मैंने कलर आने के लिए हल्दी पाउडर ऐड किया है। यहाँ पर आप चाहें तो हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर दोनों को स्किप कर सकते हैं। और यहाँ पर अच्छे तरीके से एक मिनट भूनने के बाद यहाँ मैंने टमाटो केचप ऐड कर दिया है और ग्रीन चिली सॉस ऐड कर दिया है। तो टमाटो केचप दो बड़े चम्मच और ग्रीन चिली सॉस एक चम्मच ऐड करना है। अब इन दोनों सॉसेस को अच्छे से मिक्स करके यहाँ पर हम पास्ता को ऐड कर देंगे। तो मैंने यहाँ पर पास्ता को पहले से उबाल कर रखा हुआ था और पास्ता को अच्छे तरीके से मिक्स कर देना है। और फ्रेंड्स, ये देखिए, इस रेसिपी में करना कुछ भी नहीं था, बिल्कुल आसान था। तो अब पास्ता को दो से तीन मिनट के लिए मसाले में अच्छे तरीके से भून लेना है और ये हमारा पास्ता बनकर तैयार हो गया। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।